नमस्कार दोस्तों, सिर्फ मेरी बताई हुई ये एक चीज रोजाना दूद में मिला कर पी लीजिए। लगातार एक महीने तक, आपकी पाचन क्रिया एकदम दुरुस्त हो जाएगी। आपके शरीर में जोडों का दर्द, आखों की कमजोरी, खून की कमी, पेट फूलना, वजन बढ़ना, शरीर में कॉलिस्टॉल का बढ़ना, ये सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर देगा। इनफाक्ट आपकी स्किन को भी क्रिस्टल क्लियर बना देगा। सोच कर हैरान हो रही है ना? हाँ, हैरान होना भी चाहिए, क्योंकि ये इतनी इंपॉर्टन चीज है, हम जानते हुए भी, देखते हुए भी, हम उसको इग्नोर करते जा रहे हैं। और उसकी जगा, हम लोग किस चीज का इस्तिमाल करते हैं, वो भी जान लीजिए। जब हम टीवी देखने बैठते हैं, तो बहुत बड़े-बड़े एडवर्टीजमेंट देखते हैं, मॉबाइल पे कुछ चिट-चाट करते हैं, तो भी बहुत सारे इंटरनेट पे ऐसी साइट्स हैं, जिस पे एडवर्टीजमेंट जाता हैं। किस चीज का? पाउड़र अगर आपके बच्चे के दूर ने मिलाया जाए तो उसकी दिमाग तेज हो जाएगा, उसका शरीर का विकास अच्छे से होगा, आपकी बोन्स को स्ट्रॉंग करेगा, आपने ऐसे बहुत सारे एडवर्टीजमेंट देखे होंगे, और हम उन जाएगा, बच्चों की आखों की रोशनी, दिमाग तेज हो जाएगा, उनकी हाइड बढ़ जाएगी, लेकिन बेना सोचे समझे, कि क्या सच में उसमें इतना जादा फायदा है भी? आपको पता है, जितनी भी विदेशी कंपनियां हैं, जितनी भी डबा पैक ये पाउड से बना हो, आटिफिशल कलर से बना हो, फ्लेवर से बना हो, वो आपके लिए और आपके बच्चे के लिए कैसे फायदे मंद हो सकता है, लेकिन आज से ही विदेशी कंपनियों को बाई-बाई बोलकर बलकि अपने घर की किचन में रखे हुई ऐसी चीजों का इस्तमाल करें जिससे आपको अंगिनत फायदे होंगे, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले, अगर आप मेरी चानल पर नहीं है तो चानल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेर करना तो बिलकुल भी मत भूलिएगा, देखिए, अगर आपका वजन बहुत ही जादा बढ़ता जा रहा है, तो बस आपको soft का इस्तमाल करना है, जी हाँ, आज मैं बात करी हूँ soft के बारे में, जो हमारे घर में तो available होती है, लेकिन हम market विदेशी कंपनियों को ज्यादा attract होकर उनको फायदे मन समझते हैं और इनका इस्तमाल करना बिलकुल बंद कर देते हैं, आप जा इसी को तो कहते हैं एक अच्छा पाचन तंत्र, जो भी खाया वो शरीर को लगा, यानि energy में convert हुआ, ना की मोटापे में, तो अगर आप soft वले दूद का सेवन करते हैं, रोजाना अपने बच्चे को देते हैं, खुद खाते हैं, खुद soft जो हैं दूद में उबाल कर पीते हैं, तो आपका पाचन तंत्र एकदम से दुरूस्त हो जाएगा, और आपको इसका फाइदा दो या तीन दिन में ही दिखना शुरू हो जाएगा, आप पहले से बहुत हलका और बहुत light feel करेंगे, आपको हमेशा भारी पन, खट्टी डिकारे, पेट फूलना, ये सारे समस् आप बढ़ते हैं, दूसरे फाइदे के बारे में, अगर आपके बच्चे या आपके आँखे कमजोर हैं, क्योंकि आजकल हम गैजट्स का इस्तमाल बहुत जादा करते हैं, और डाइट के नाम पे बिलकुल जीरो, हम जंग फूड को ज्यादा प्रइफर देते हैं, और घर के healthy food को avoid करते हैं, तो इसके लिए आपने सबसे पहले packet bund जो foods होते हैं, जितने भी packet foods मिलते हैं मार्केट में, noodles, shawmans, ice creams, cold drinks, chips, biscuits, इन सबका इस्तमाल करना बंद करना है, इसकी जगा आपने सौफ वाले दूद का इस्तमाल करना शुरू करना है, और healthy diet intake करनी है, सौफ में, vitamin A vitamin C भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो आपकी आखों की रोशनी को बढ़ाता है, मोतिया बिंद जैसे भ्यंकर समस्या को दूर करता है, अगर आपको चश्मा लग भी गया है, तो भी आप notice करेंगे कि पहले से आपकी नजर बढ़ती जा रही है, आखों की रोशनी बढ कराऊंगे कि सौफ़ाला दूद तयार कैसे करना है, अगर आपका वजन बहुत जादा बढ़ता जा रहा है, तो सौफ़ाले दूद का सेविन करना शिरू करें, इसके सासाथ खाने के बाद थोड़ी सी सौफ जरूर खाएं, यह आपके पाचन तंत को दुरूस करती है, जि आपका वजन कंट्रोल होने लगता है, आपके शरी में जहां-जहां फैट है, वो पिघलने लगता है, यह रसर्ष में भी पाया गया है, इस पे फाइवर बहुत जादा होता है, जो लंबे समय तक आपको भूख नहीं लगने देता, आपकी एक्स्ट्रा क्राविंग को अब बात का लेते हैं, सबसे इंपोर्टन चीज की जो है गर्ल्स प्रॉब्लम, यानि पीरिट्स प्रॉब्लम, अगर आपको भी पीरिट्स की टाइम पर बहुत जादा पेन होता है, आपसे सहा नहीं जाता है, तो इसके लिए दवाईयां लेना बिल्कुल बंद का दीजे जाता है, इसमें एंटी ऑक्षिन भरपूर मातरा में होता है, जो आपके पेट को बहुत आक्टिव रखता है, आपके माइन को बहुत रिलाक्स करता है, दोस्तों अब इसको बनाने के लिए एक बड़तन में हम दूद ले लेंगे, उस पे दो चमल सॉफ डालेंगे, अब दूद को अच्छे से उबाल लेंगे, अब आप देख सकते हैं, दूद अच्छे से उबल चुका है, तो मैं अब इसको एक कप में निकाल लूँगी, इसको आपको बिल्कुल भी चानना नहीं है, बलकि इसको आपको ऐसे ही पीना है, तो बस basically, moral of the story है कि आपको आज सही घ पाइदे-मंद लग रहा है, तो लाइक तो बनता हिए ना मेरी महनत के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाई, टेक केर एंड, से हिल्दी, लॉव यू अल।